जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एन टीचिंग के इस यूट्यूब फैमिली में और मैं हूं Aditya N teaching YouTube family की तरफ से। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और हम भी अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को आ, कुछ अच्छा देने का कोशिश हमेशा कर रहे हैं और बने रहिएगा, क्योंकि सबसे बड़ा सबसे बड़ी बात है कि आप में निरंतरता होनी ज़रूरी है, क्योंकि आप रेगुलर रहेंगे तो यहाँ से बहुत कुछ सीखेंगे। अभी हमने हिंदी शिक्षण में कुछ टॉपिक को हमने लेक्चर के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत किया था भाषा शिक्षण से संबंधित। तो भाषा शिक्षण से संबंधित हमने कुछ लेक्चर को आपके सामने रखा है, उससे संबंधित कुछ प्रश्न हम आपके सामने आज लेकर आए हैं। प्रश्न को समझने की कोशिश कीजिएगा और प्रश्न के अंडरस्टैंडिंग को समझिएगा, अर्थात जिस ऑप्शंस के बारे में या जिस शब्द के बारे में हम थोड़ा सा अपना विचार प्रस्तुत करेंगे, कोशिश कीजिएगा आप उन विचारों को अपने अंदर उसको अर्जित करें, ताकि वही चीज़ जब आप सुनेंगे तो आपके परीक्षा में कहीं ना कहीं आ, पास कराने में, क्वालिफाई कराने में कहीं ना कहीं वो मददगार साबित होगा। क्लियर? तो टर्म्स को, मेनली टर्म्स को समझना है। किसी भी शब्द के अर्थ को अगर हम समझाएं तो उसको आप नोट डाउन कर सकते हैं या आप अपने दिमाग में उसको रख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट से स्टार्ट करते हैं। चलिए आठ नंबर जो क्वेश्चन है, कहता है प्राथमिक कक्षाओं में भाषा शिक्षक होने के नाते आपकी सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका है। प्राथमिक कक्षा जब भी बोले तो आपको यह समझना है कितना से कितना, एक से पाँच, ठीक है। तो प्राथमिक कक्षा में प्राथमिक कक्षा में भाषा शिक्षक होने के नाते आपकी सबसे अधिक भूमिका है। नंबर एक ऑप्शन कह रहा है कि बच्चे की भाषाई क्षमता के विकास के लिए तरह तरह अवसर को जुटाना। नंबर दो कह रहा है बच्चों को वाद विवाद के लिए तैयार करना। नंबर तीन कह रहा है विद्यार्थियों को सबसे अधिक अंक प्राप्त करने के लिए तैयार करना। देखिए सबसे पहली बात कि ये प्राथमिक कक्षा हो तब या मिडिल स्कूल हो या प्राइमरी माध्यमिक, कोई भी कक्षा हो, प्राथमिक हो या उच्च प्राथमिक हो, प्रारंभिक हो, जो भी हो, आप कभी भी बच्चों को इसलिए नहीं पढ़ाते हैं या पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य वह नहीं होता है कि बच्चा का हम अच्छा से अच्छा नंबर लाए। एन सी एफ 2005 में यह बात नहीं कहा गया, इसीलिए ऑप्शन नंबर तीन तो बिल्कुल ख़त्म हो गया, ठीक है। चार नंबर देखिएगा, कक्षा में पाठ्य पुस्तक का अच्छी तरह से निर्वाह करे। क्या केवल प्राथमिक कक्षा के बच्चों के लिए शिक्षक का केवल यही भूमिका होता है क्या कि जो पाठ्य पुस्तक में दिया रहेगा केवल उतना ही उसको पढ़ाना है? नहीं, एन सी एफ 2005 में यह भी कहा गया है कि आप पाठ्य पुस्तक केंद्रित न हो करके पाठ से कुछ अलग बच्चों को पढ़ाने का कोशिश करें और उसको व्यवहारिक वातावरण से जोड़ें। तो चार नंबर ऑप्शन भी आपका गलत हो जाए हो जाएगा।
बच गया एक नंबर और दो नंबर। तो दो नंबर में कहता है कि बच्चों को वाद विवाद के लिए तैयार करना। क्या भाषा शिक्षक प्राथमिक कक्षा में जो पढ़ाने जाते हैं उनका मुख्य भूमिका यह होता है कि भाषा शिक्षक इसलिए जाते हैं कि बच्चों का वाद विवाद तैयार हो या बच्चों की भाषाई क्षमता के विकास के लिए तरह तरह अवसर को जुटाना। अब देखिए इसी दोनों ऑप्शन में है, दो ऑप्शन आपका दोनों सही है, ऐसा नहीं है कि दोनों गलत हो गए, दोनों ऑप्शन सही है, लेकिन एक ऑप्शन Ctet में आपको हमेशा देखने को मिलेगा। जितना भी Ctet का क्वेश्चन है उसके नेचर को आप समझने की कोशिश कीजिएगा, और कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि दोनों का दोनों ऑप्शन सही है, तो उसमें यह चुनना है आपको, यह सेलेक्ट करना है कि कौन सा ऑप्शन आपको ज़्यादा सही है और बच्चों के लिए ज़्यादा प्रभावी होगा। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर एट में एक नंबर और दो नंबर ऑप्शन में हमको ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। एक नंबर और दो नंबर ऑप्शन में जो है हमको वैसे ही कुछ देखने को मिल रहा है। देखिए क्या कहता है कि बच्चों के वाद विवाद के लिए तैयार करना या तरह तरह के अवसर को जुटाना। तो प्राथमिक कक्षा के भाषा शिक्षक होने के नाते आपके पास सबसे अधिक भूमिका यह होता है कि आप बच्चों को वैसा से वैसा सामग्री, मतलब तरह तरह का जो है उसको अवसर जुटाइए जिससे भाषा वह सीख सके। अगर किसी भाषा को वह नहीं सीख पा रहा है या भाषा संबंधित ज्ञान को वह जल्दी अर्जित नहीं कर पा रहा है तो उसके सामने सबसे पहले अनेक अवसर जुटाना है। अनेक अवसर जुटाने का मतलब ये हुआ कि आपको हर एक विधि से उसको पढ़ाना है और जिस विधि से वह समझ जाए। क्लियर? तो एक नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही है, इसीलिए ऑप्शन नंबर एक राइट होगा। क्लियर? तो देखिए उम्मीद करते हैं ये चीज़ें समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आपको मेन नेचर को समझना है कि कहाँ पर ऑप्शन किस तरह का दिया रहेगा, तो उस ऑप्शन को हटा देना है और जो ऑप्शन हमको दिख रहा है पॉजिटिव में उसको हमको रखना है। ठीक है, आपको बताते चले, देखिए Ctet में जो चार ऑप्शंस रहते हैं, कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि चारों का चारों ऑप्शन सही है, ठीक है, लेकिन ऐसा आपको भी देखना पड़ेगा कि एक ऑप्शन जो है वह तीस प्रतिशत सही रहेगा, एक ऑप्शन चालीस प्रतिशत सही रहेगा, एक ऑप्शन जो है साठ प्रतिशत सही रहेगा और एक ऑप्शन जो है नब्बे प्रतिशत सही रहेगा। हंड्रेड परसेंट उस ऑप्शन में कोई नहीं है, लेकिन आपको यही देखना है कि सबसे ज़्यादा सही कौन है। सही तो ये भी है, ये भी है, ये भी है और ये भी है, लेकिन चारों ऑप्शंस में आपको ज़्यादा सही कौन सा है। ठीक है, तो जो ज़्यादा सही वाला ऑप्शंस दिखेगा उसी ऑप्शंस को हम सही मानेंगे। क्लियर? तो Ctet में मेनली आपको यही देखना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नौ नंबर पर।
कहता है कि दूसरी कक्षा में पढ़ने वाला रोहित हिंदी के कक्षा में अपनी मातृभाषा में बात करता है, आप क्या करेंगे? मातृभाषा का मतलब होता है मदर टंग। सबसे पहले समझ लीजिएगा, मातृभाषा का मतलब होता है मदर टंग, और मातृभाषा से हमारा तात्पर्य घर में बोली जाने वाली भाषा जो बच्चे अपने माता पिता, दादा दादी, अंकल आंटी आदि द्वारा घरेलू भाषा जो होता है उसी से सीखा जाता है। और घरेलू भाषा को हम लोग किस भाषा के नाम से जानते हैं? मातृभाषा के नाम से जानते हैं, इसको मदर टंग कहते हैं। ये बात दिमाग में रखिएगा। मातृभाषा के बारे में एक टर्म्स ये हो गया। दूसरा टर्म्स ये है कि कभी भी प्राथमिक स्कूल में बच्चे को जो है, अगर बच्चे सबसे पहले प्राथमिक स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो मातृभाषा में कुछ बोलते हैं तो उनके भाषा को स्वीकार करना है शिक्षक को। ऐसा नहीं करना है कि आप मातृभाषा में नहीं बोलो, क्योंकि उसका बेसिक जो होता है भाषा का वह मातृभाषा ही होता है। इतना बात आप याद रखिएगा मातृभाषा के बारे में। चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। दूसरी कक्षा में पढ़ने वाला रोहित हिंदी के कक्षा में अपनी मातृभाषा में बात करता है, आप क्या करेंगे बताइए? उसकी भाषा को समझने की कोशिश करेंगे, बाकी बच्चों से उसकी भाषा सीखने के लिए कहेंगे, उसे डांटेंगे कक्षा में वो मातृभाषा का प्रयोग नहीं, डांटना तो बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन गलत हो गया। ध्यान रखेंगे इस बात का, जो हमारे यहाँ अभी जो शिक्षा पद्धति चल रहा है वह शिक्षा पद्धति कैसा है बताइएगा? चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, उसको हम लोग त्रिध्रुवीय प्रक्रिया के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। जहाँ पर त्रिध्रुवीय प्रक्रिया जो का मतलब ये होता है कि यहाँ पर ऊपर टीचर रहता है और बीच में चाइल्ड मतलब बालक रहता है और यहाँ पर सिलेबस मतलब पाठ्यक्रम रहता है, ठीक है। इस और केंद्र में जो है हमारा कौन होता है? चाइल्ड होता है। इसीलिए इसको कहा गया है बाल केंद्रित शिक्षा, बाल केंद्रित शिक्षा, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन। पहले जो शिक्षा पद्धति था प्राचीन युग में वो हमारा टीचर सेंटर्ड एजुकेशन था, जिसको हम लोग शिक्षक केंद्रित एजुकेशन के नाम से जानते थे, और उसमें वह द्विध्रुवीय था। द्विध्रुवीय में एक टीचर होता था और एक चाइल्ड होता था, बीच में कोई सिलेबस नहीं होता था, ठीक है। टीचर जो कहेगा वह वह बात जो है बच्चों को मानना है, उन्हीं के आदेशानुसार काम करना है। लेकिन आज के डेट में हमारे यहाँ कौन सा ध्रुवीय, तो टीचर सेंटर्ड एजुकेशन को हम लोग द्विध्रुवीय प्रक्रिया कहते हैं, और चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन को हम लोग कौन सा कहेंगे? त्रिध्रुवीय प्रक्रिया के नाम से जानते हैं, त्रिध्रुवीय एजुकेशन सिस्टम के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर त्रिध्रुवीय में हमेशा जो है कभी भी आपको डांटना नहीं है, उसको ना ही मारना है और ना ही पीटना है। बाल केंद्रित का मतलब ये हुआ कि उसके रुचि के अनुसार काम करना है, उसके इंटरेस्ट के अनुसार काम करना है, उसके इच्छा शक्ति के अनुसार आपको काम करना है, ठीक है।
तो यहाँ पर तो देखिए नौ नंबर क्वेश्चन में यह कहता है, नौ नंबर क्वेश्चन में यह कहा गया कि दूसरी कक्षा में पढ़ने वाला रोहित हिंदी कक्षा में अपनी मातृभाषा का प्रयोग करता है, उसकी भाषा को समझने की कोशिश करेंगे, बाकी बच्चों से उसके भाषा सीखने के लिए कहेंगे, उसे डांटेंगे, कक्षा में मातृभाषा का प्रयोग करने बिल्कुल डांटना नहीं है, उसे बिल्कुल अनदेखा कर पढ़ाते रहेंगे। मतलब आप उसको इग्नोर करेंगे क्या? बच्चों को आपको क्लास में कभी भी इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक दो तीन और चार नंबर ऑप्शन तो कट गया, बच गया एक और दो नंबर। उसकी भाषा को समझने की कोशिश करेंगे और बाकी बच्चों से उसकी भाषा सीखने के लिए कहेंगे। नहीं, बाकी बच्चों से उसकी भाषा सीखने के लिए इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि वह मातृभाषा में बोल रहा है। आपको क्या करना है, मातृभाषा में जो बच्चा बोल रहा है उस मातृभाषा को आपको एक्सेप्ट करना है, बट मातृभाषा से जो ऑथेंटिक भाषा है हमारा उसको वो चीज़ सिखाना है। तो ये तो बच्चा अभी मातृभाषा बोल रहा है, तो मातृभाषा सीखने के लिए फिर दूसरे बच्चा को हम नहीं बोलेंगे, क्लियर। तो ऑप्शन नंबर एक हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा कि उसकी भाषा को समझने की हम लोग कोशिश करेंगे कि यह मातृभाषा में आखिर क्या कह रहा है। अगर पानी को जो है बच्चा, पानी को बच्चा मम कहता है, मम जो है क्या है, मातृभाषा है उसका, ठीक है। तो कभी-कभी क्लास में बोल देता है कि सर मम चाहिए, तो आप उसको समझने का कोशिश करें कि आखिर मम होता क्या है, क्लियर। अब ऐसा नहीं कि दूसरे बच्चा को भी कह देंगे कि हाँ तुम लोग भी मम सीखो, मम मतलब होता है पानी, नहीं, ऐसा नहीं करना है। मम से उसको सिखाना है कि बेटा इसको मम, इसको बोलते हैं पानी। अगर बच्चा बोलेगा कि सर मम चाहिए तो उसको एक्सेप्ट करना है कि ठीक है लाते हैं या मंगवाते हैं, और मम जैसे ही लाया जाएगा उसके पास में धीरे से यह बात कहना है कि बेटा हिंदी में इसको पानी कहते हैं और इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, वाटर कहते हैं, क्लियर। तो ये बात हो गया। तो उसको आपको क्या करना है, उसको समझने की कोशिश करना है। तो नौ नंबर क्वेश्चन का एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। दस नंबर में देखिएगा, पढ़ना सीखने के लिए उपकौशल अनिवार्य नहीं है। कौन सा उपकौशल अनिवार्य नहीं है? पढ़ना सीखने के लिए कौन सा उपकौशल अनिवार्य नहीं? भावनात्मक संबंध, वर्णमाला याद करने का कौशल, उसके बाद में अनुमान लगाने का कौशल और भाषा की संरचना के कौशल। नहीं, भावनात्मक संबंध तो आपको होना ही चाहिए। किसी भी चीज़ को सीखने के लिए अगर आपका उसके साथ एक होता है ना दिल से सीखना, जिसको हम लोग बोलते हैं इमोशनल रिलेशन, तो भावनात्मक संबंध जब तक आपको उसके पास उसके प्रति नहीं होगा तब तक आप कुछ नहीं पढ़ रहे हैं। तो ये तो बिल्कुल सही, एक तो होना ही चाहिए। यहाँ पर पूछ रहा है, ध्यान देंगे, नहीं है।
तो एक तो होगा ही वर्णमाला को याद करने का कौशल। वर्णमाला जब तक याद नहीं करेंगे तब तक वो चीज़ें आपको समझ में आएगा भी नहीं। उसके बाद में अनुमान लगाने का कौशल, अनुमान लगाने का कौशल और भाषा संरचना की समझ, समझ तो आपके पास होना ही चाहिए, अंडरस्टैंडिंग आपके पास होनी ही चाहिए, बिना समझ के आप कोई काम कर ही नहीं सकते हैं। लेकिन ये अनुमान लगाने का कौशल कहीं भी नहीं दिया। अर्थात किसी चीज़ को सीखने के लिए आपके पास में ऐसा स्किल होना चाहिए क्या कि अनुमान लगा के हम मार दे, अनुमान लगा कर इस चीज़ को कर दे, नहीं, ये स्किल नहीं है, इसीलिए इसको उपकौशल अनिवार्य में नहीं रखा जाएगा। इसका मतलब दस का ऑप्शन नंबर कितना हुआ, तीन। कभी-कभी आपको दिमाग में आया कि सर आपने तो कहा था एनसीएफ 2005 में कि याद करने का कौशल को हमेशा निगेटिव मानना है। हाँ बिल्कुल निगेटिव मानना है, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन के नेचर के अनुसार, क्वेश्चन के प्रकृति के अनुसार आपको डिसाइड करना है कि कहाँ पर याद करने वाले कौशल को पॉजिटिव मानना है और कहाँ पर याद करने वाले कौशल को निगेटिव मानना है। तो यहाँ पर देखिए उप कौशल अनिवार्य नहीं है तो सीधा अनुमान लगाने वाला कौशल अनिवार्य नहीं है, जबकि वर्णमाला उसको स्किल होना चाहिए, याद करने का स्किल होना चाहिए, तभी तो वो भाषा को सीख पाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल सही है, दस का तीन। आगे बढ़ते हैं। द्विभाषिक बच्चे डैश विकास, सामाजिक सहिष्णुता और डैश चिंतन में अपेक्षाकृत बेहतर होते हैं। द्विभाषिक का मतलब ये होता है दो भाषा बोलने वाला, क्लियर। द्विभाषिक का मतलब हुआ द्विभाषा, दो भाषा बोलने वाला। ये क्वेश्चन है ग्यारह नंबर। तो कहता है कि सामाजिक सहिष्णुता और डैश चिंतन में अपेक्षाकृत बेहतर होते हैं। तो दो, दो द्विभाषिक बच्चे होते हैं, सबसे पहले उसका संज्ञानात्मक विकास अच्छा रहता है। जो दो भाषा बोलने वाला हो, संज्ञानात्मक विकास को हम लोग बोलते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ध्यान रखेंगे। संज्ञानात्मक विकास को क्या बोलते हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट। तो सबसे पहले द्विभाषिक बच्चे जो होंगे उनका संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक सहिष्णुता और डैश चिंतन में अपेक्षाकृत बेहतर होते हैं। और वे किस चिंतन में अपेक्षाकृत बेहतर होते हैं, तो विस्तृत चिंतन वह करेंगे। जिसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट काफ़ी बढ़िया होगा, अच्छा होगा, तो वह संज्ञानात्मक के साथ साथ में विस्तृत चिंतन भी उसका करेंगे। क्लियर हुआ। अब देखिए ये एक नंबर और तीन नंबर ऑप्शन कैसे छट गया है। यहाँ पर संज्ञानात्मक तो कन्फर्म है कि एक बार ये वाले खाली स्थान में होगा, तो संज्ञानात्मक तो ये अगर मान लेते एक नंबर ऑप्शन पर आप जाते तो फिर यहाँ पर संज्ञानात्मक के साथ में सीमित लगाए हुआ है, और जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट जिसका अच्छा होगा उसमें सीमित चिंतन होने का कोई सवाल ही नहीं है। जो संज्ञानात्मक विकास जिसका अच्छा होगा वो कहीं ना कहीं विस्तृत चिंतन करेगा, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर एक कट गया। तीन नंबर में देखिए द्विभाषिक बच्चे सक्रियात्मक नहीं, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। और चार नंबर देखिए सक्रियात्मक और केंद्रित, मतलब केंद्रित का मतलब सेंटर्ड, सेंटर्ड से कोई मतलब नहीं है द्विभाषिक का, इसीलिए ऑप्शन नंबर कितना होगा बताइएगा, ऑप्शन नंबर होगा दो। संज्ञानात्मक के साथ साथ में वह विस्तृत चिंतन अपेक्षाकृत करता है। क्लियर हुआ।
क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है, निम्नलिखित में से किसके अभाव में हम पढ़ नहीं सकते? तो किसके अभाव में आप पढ़ नहीं सकते? लिपि से परिचय, बारह खड़ी से परिचय, वर्णमाला के क्रमबद्धता का ज्ञान, संयुक्ता अक्षरों की पहचान। ठीक है, तो आप बताइए इसमें किससे आप, किसके बिना आप पढ़ नहीं सकते हो? तो सबसे पहले अगर आपको बारह खड़ी का परिचय, वह ऐसा आपको चारों का चारों ऑप्शन लग रहा है कि चारों के बिना हम पढ़ नहीं सकते हैं, क्लियर। लेकिन एक ऐसा ऑप्शन आपके सामने है जिसका सीधा सीधा संबंध पढ़ने से है। ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चारों का चारों ऑप्शन जो दिया हुआ है अगर इसमें से कोई एक न रहे तो हम पढ़ ही नहीं सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है किसी एक ऑप्शन इसमें ऐसा है जिसका संबंध सीधा सीधा किससे है, पढ़ने से है, और वो है किसका, लिपि का परिचय। अगर हमारे पास लिपि नहीं रहेगा तो उसके अभाव में ना हम पढ़ सकते हैं ना लिख सकते हैं। ठीक है, अर्थात हमारे पास कोई चिन्ह ही नहीं रहेगा। लिपि क्या है, एक प्रकार का चिन्ह देता है हमको। जैसे हिंदी हम लोग किस लिपि में लिखते हैं, देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो लिपि अगर हमारे पास में है तो हम जो बोलते हैं उसको हम लिख सकते हैं, और जब लिख लेंगे तो उसको क्या कर लेंगे, पढ़ लेंगे। अर्थात लिपि हमको एक चिन्ह प्रदान करता है। ठीक है, तो लिपि के अभाव में हम जो है नहीं पढ़ सकते हैं, इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर बारह का कितना होगा, एक। एक जो है बिल्कुल राइट है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। कहता है कि भाषा और विचार के संबंधों की चर्चा अग्रणी है। देखिए जब भी आपको भाषा से संबंधित कोई बात कहा जाएगा, भाषा से संबंधित अभी जब भी बात आए तो ध्यान रखेंगे इस बात का कि भाषा और विचार के संबंधों की चर्चा, तो भाषा से कौन सा मनोवैज्ञानिक संबंधित है, तो वो है वाई चोमस्की महोदय। ठीक है, वो है कौन सा बताइएगा, चोमस्की महोदय। याद रखेंगे हमेशा। अभी फिलहाल Ctet दिसंबर 2019 में भी पूछा गया था कि भाषा से संबंधित मनोवैज्ञानिक कौन है, तो वो चोमस्की। इनके बारे में एक और बात आपको याद रखना है कि चोमस्की महोदय ने भाषा के बारे में यह भी कहे थे कि भाषा जो है जन्मजात क्षमता है, भाषा सीखने की क्षमता क्या होती है, जन्मजात होती है, यह चोमस्की महोदय ने कहा था। और जब भी आपको भाषा से ज़्यादा रिलेटेड जो मनोवैज्ञानिक है वो है आपको चोमस्की। वाइगोत्स्की महोदय सामाजिकता से रिलेटेड है, ठीक है, सामाजिकता से रिलेटेड है। सामाजिकता से समाज वाला जो भी बात होगा, सोशल वाला जो भी बात होगा, वो सब वाइगोत्स्की महोदय ने कहा है। उसके बाद पियाजे महोदय के बारे में याद रखिएगा, अहम केंद्रिता की बात इन्होंने कहा है। और उसके बाद में चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी में देखेंगे तो पियाजे महोदय ने बहुत ही अच्छा सिद्धांत दिया है, जिसके कारण वो काफ़ी चर्चित है, पॉपुलर है, और वह सिद्धांत का नाम है पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, ठीक है। और स्किनर के बारे में आप याद रखेंगे, स्किनर ने बेह, ए, स्किनर एक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे।
स्किनर एक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे। चलिए अब आपको ध्यान देना है, पियाजे महोदय अहम केंद्रीयता से भी संबंधित है और इन्होंने एक सिद्धांत दिया था जिसका नाम है क्या, पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। स्किनर एक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है। जब भी व्यवहारवादी से प्रश्न आए तो उस स्किनर से संबंधित कीजिएगा उसको। चोम्स्की भाषा से संबंधित मनोवैज्ञानिक है, जन्मजात की बात, भाषा जन्मजात की बात इन्होंने ही किया था। वाइगोत्स्की हमारे कौन थे, सामाजिकता से संबंधित मनोवैज्ञानिक है। सोशल वाला जो भी बात होगा वो सभी वाइगोत्स्की द्वारा, समाज और संस्कृति से जो रिलेटेड थे वो वाइगोत्स्की में होते हैं। यही टर्म्स आपको याद रखना है डियर स्टूडेंट्स, आपको टर्म्स आपको एक ही याद है। देखिए कितना ज़्यादा आप क्वेश्चन कर रहे हैं, कितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, उससे आपको बिल्कुल भी मतलब नहीं रहना चाहिए। आप ये समझिए कि क्वेश्चन के ऑप्शंस और टर्म्स, जो ऑप्शंस या टर्म्स जो है उसको हम कितना समझ पाएँ, क्योंकि सीटेट में क्वेश्चन कभी लड़ता नहीं है, कभी टकराता नहीं। इसीलिए आप सोचिए कि हम हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ क्वेश्चन को रट जाएंगे और उससे परीक्षा को पास कर जाएंगे, तो ये आपका भूल है। कभी भी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा में आपको क्वेश्चन टकराता नहीं है, इसीलिए जब तक आप में समझ विकसित नहीं होगा तब तक आप क्वेश्चंस को नहीं पकड़ पाएंगे। तो पाँच ही क्वेश्चंस कीजिए, दस ही क्वेश्चन पढ़िए, लेकिन उसको समझने का कोशिश कीजिए, उसके टर्म्स को, उसके शब्द को, उसके शब्द के अर्थ को समझने का कोशिश कीजिए, जैसा कि हमने इस क्वेश्चंस के ऑप्शंस को समझाया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। बहुत लंबा क्वेश्चन है लेकिन पढ़ते हैं। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन में कहता है कि सिद्धार्थ की माँ ने अपने परिवार के सदस्यों से अनुरोध किया कि वे घर में एक ही भाषा का प्रयोग करें जिससे कि सिद्धार्थ का भाषाई विकास ठीक से हो सके। उनके बारे में आप क्या कहेंगे? या सिद्धार्थ को समृद्ध भाषिक परिवेश से वंचित कर रही? नहीं, वंचित कहाँ कर रही है, ये तो सही कर रही है। वंचित का मतलब अलग करना, तो अलग कर रही है क्या? नहीं, ये तो बिल्कुल सही बात कर रही है कि परिवार के सभी सदस्य एक ही भाषा में बात करें ताकि उसका भाषाई विकास हो, तो वंचित करने के बाद तो गलत हो गया। दो नंबर ऑप्शन, यह सिद्धार्थ के भाषिक परिवेश में किसी प्रकार का अवरोध नहीं चाहती है, बिल्कुल राइट। यह सिद्धार्थ के भाषिक परिवेश में किसी भी तरह का अवरोध नहीं चाहती है, या उससे भी राइट कोई हो सकता है। देखिएगा, सिद्धार्थ के भाषिक परिवेश में कोई अवरोध नहीं चाहती है, वह सिद्धार्थ के भाषाई विकास के लिए विशेष प्रयत्न कर रही है, हाँ ये भी बात सही है। और भाषा अर्जन के सिद्धांतों की गहरी समझ रखती है, नहीं अर्जन वाला बात तो इसमें नहीं हुआ कि कोई अर्जन पाँच साल के पहले हो जाता है, ठीक है।
तो अर्जन वाला बात पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, बट इसमें दो ऑप्शंस आपको नज़र आ रहा है कि सिद्धार्थ की माँ ने अपने परिवार के सदस्यों से अनुरोध किया कि वे घर में एक ही भाषा का प्रयोग करें जिससे कि सिद्धार्थ का भाषाई विकास ठीक से हो सके। उनके बारे में आप क्या कहेंगे, क्योंकि वह सिद्धार्थ के भाषिक परिवेश में किसी प्रकार का अवरोध नहीं चाहती हैं। अगर आप जो है परिवार में पांच सदस्य है और पांच सदस्य में एक बंगाली बोलता है, एक भोजपुरी बोलता है, एक इंग्लिश बोलता है, एक तमिल बोलता है, और मान लीजिए सभी लोग अलग अलग भाषा बोलते हैं, कोई नकारात्मक भाषा बोलता है, तो क्या उस घर में जो बच्चे रह रहे हैं उसका भाषाई विकास क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। इसीलिए सिद्धार्थ का माँ जो है किसके बारे में सोच रही है, तो यह सोच रही है कि अब उसका भाषाई, उसके बच्चे का भी भाषाई विकास में किसी तरह का अवरोध, अवरोध का मतलब होता है रुकावट, रुकावट पैदा ना हो, इसीलिए वो ज़्यादा यह बात कर रही है। चौदह का कितना नंबर ऑप्शन सही है, बिल्कुल दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं। प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है कि बच्चे लिपि लिखी या छपी सामग्री का अर्थ समझ सके, लिखी या छपी सामग्री को बोल बोल कर पढ़ सके, अक्षरों को जोड़ जोड़ कर पढ़ सके, शब्दों को जोड़ जोड़ कर पढ़ सके। तो सबसे पहली बात, इस तरह का क्वेश्चन जब भी आपके सामने आए, जहाँ पर समझ आपको दिख दिख जाएगा वो वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, क्योंकि प्राथमिक स्तर में या किसी भी स्तर में एन सी एफ 2005 में आप एन सी एफ 2005 जब पढ़ेंगे, एक दो दिन में क्लास हम आपको देंगे एन सी एफ का, एन सी एफ 2005 जब पढ़ेंगे तो एन सी एफ 2005 को इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005। और एन सी एफ का मुख्य विशेषता में यह मुख्य रूप से कहा गया है कि सूचना को ज्ञान नहीं मानना है, समझ को ज्ञान मानना है। अर्थात जब तक बच्चे अपने स्तर के अनुसार उसको समझ नहीं लेते हैं तब तक वह ज्ञान उसको नहीं कहा जाएगा, जब तक उसको समझे ना। मतलब रटंती को कभी भी ज्ञान नहीं मानना है, सम, समझने को जो है हम लोग ज्ञान मानेंगे। तो प्राथमिक स्तर पर हमेशा जो लिपि लिखी या छपी सामग्री को अगर बच्चे समझ जाते हैं तो वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसीलिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर कितना नंबर सही है, पंद्रह का ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, सोलह नंबर पर आते हैं। प्राथमिक स्तर पर लेखन क्षमता के संदर्भ में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो प्राथमिक स्तर जब भी आपको कहे तो कितना से कितना क्लास डियर स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे, एक से पाँच क्लास, ठीक है। तो प्राथमिक स्तर पर लेखन क्षमता के संदर्भ में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है वर्तनी की मौलिक विचार की श्रुत लेखन की सुलेख। अब बताइए सोलह का, देखिए प्राथमिक स्तर पर है तो ये तो बहुत छोटा सा हो गया, एक से पाँच क्लास ही है। वर्तनी पर ज़्यादा ध्यान उसको नहीं देना है। मौलिक विचार, मौलिक विचार अभी तो उसको बहुत ज़्यादा दूर है क्योंकि अभी छोटा क्लास में है। मेन उसका जो है लेखन क्षमता के लिए, यहाँ पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर करा लेखन क्षमता के लिए, राइटिंग उसको कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, तो राइटिंग कैपेसिटी बढ़ाने के लिए उसको श्रुति लेख करना होगा, ठीक है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर कितना सही है, सोलह का तीन। आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर में, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि, निम्नलिखित में से कौन सी, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि श्रवण एवं वाचन, श्रवण मतलब होता है सुनना और वाचन मतलब होता है बोलना, ध्यान रखेंगे इस बात का। श्रवण एवं वाचन कौशलों के विकास के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होगी। तो श्रवण मतलब सुनने और बोलने के लिए, तो रेडियो समाचार सुनना, तो इसमें तो केवल सुनाई देगा, ठीक है। अब वैसा इंस्ट्रूमेंट हम खोजेंगे जिसमें सुनना भी हो बोलना भी हो। कहानी सुनाकर उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना, हाव भाव के साथ कविता बुलवाना, और उसके बाद में क्वेश्चन नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि प्रश्नोत्तर सत्र आयोजित करना। नहीं तो यहाँ पर ऑप्शंस नंबर दो जो है आपको कहानी सुनाकर उस उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना। तो कहानी सुनाएँगे तो बच्चे उसको सुनेंगे, ठीक है। हमने आपको अभी बताया कि यहाँ पर श्रवण और वाचन वाचन को विकसित करने की बात कर रहा है। श्रवण मतलब सुनना और वाचन मतलब बोलना, ठीक है। तो ऐसा ऑप्शंस आपको चुनना है जिसमें सुनने का भी विकास हो और बोलने का भी विकास हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कहानी सुनाएगा तो उसका सुनने का विकास हो, क्योंकि वो सुनेगा और सुनने के बाद में फिर उसका प्रतिक्रिया जब लेगा तब वो बोलेगा। अर्थात श्रवण और वाचन दोनों का काम किस ऑप्शन में हो रहा है, ऑप्शन नंबर दो में हो रहा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर दो राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वाणी होती है और लिखित भाषा की तुलना में काफ़ी तेज़ी से बदलती रहती है। मतलब वाणी डैश होती है, मतलब कौन सी वाणी है और लिखित भाषा की तुलना में काफ़ी तेज़ी से बदलती रहती है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह पर देखिए, गौण, स्थिर, अस्थाई और उसके बाद में नेक्स्ट क्या है, अस्थाई। तो वाणी अस्थाई होती है और लिखित भाषा की तुलना में काफ़ी तेज़ी से बदल देते हैं। हाँ बिल्कुल, भाषा शिक्षण में यह कहा गया है कि वाणी जो है क्या होता है, अस्थाई होता है। कभी-कभी आपको ऐसा देखने को मिलेगा, भाषा अर्जन या अधिगम जब हम आपको पढ़ाए हैं या भाषा के इम्पोर्टेंट टर्म्स जो आपको पढ़ाए हैं पिछले वीडियो में आप देखिएगा, उसमें हमने आपको बताया कि यह अस्थाई होता है। कभी-कभी आपके मन में कुछ और रहेगा और आपके जुबान पे कुछ और चला जाएगा। कभी-कभी आप ये सोचते हैं हिंदी वाले वर्ड को इंग्लिश समझने लगते हैं, इंग्लिश वाले वर्ड को हिंदी समझने लगते हैं। तो ये अस्थाई होता है, कभी आप सोचेंगे कुछ और, अब बोला जाएगा कुछ और। इसको भी हम इस तरह से भी अस्थाई कह सकते हैं। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगर सभी लोग जो है एक शब्द हम आपको बताते हैं जिसका नाम है ब्यूटी पार्लर। और ब्यूटी पार्लर जब आप अनपढ़ व्यक्ति से भी पूछेंगे तो वो भी कहेगा ब्यूटी पार्लर, और आप ये कितना भी पढ़े लिखे व्यक्ति है उससे भी आप पूछिए तो वो भी कहेंगे ब्यूटी पार्लर, क्योंकि ब्यूटी पार्लर हमारे भाषा में सेट हो गया है और हम यह कभी नहीं समझ पाते हैं कि यह ब्यूटी पार्लर इंग्लिश है या हिंदी, लेकिन एक्चुअल में है क्या इंग्लिश, लेकिन उसको अनपढ़ व्यक्ति भी बोल लेते हैं, तो ये अस्थायी होता है। नेक्स्ट पॉइंट उन्नीस नंबर क्या कहता है, बहुभाषी कक्षा से तात्पर्य। बहुभाषी का मतलब सबसे पहले समझेंगे, दो या दो से अधिक भाषा बोलने वाले जो होते हैं उसे हम बहुभाषी कहते हैं। बहुभाषी कक्षा से तात्पर्य है जिन कक्षा में कम से कम दो भाषाओं में पाठ्यक्रम उपलब्ध हो। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट, जिस कक्षा में प्रत्येक बच्चे के घर की बोली का सम्मान दिया जाता हो, नहीं, दो नंबर तो बिल्कुल घर के बोली के सम्मान के बाद बहुभाषी में कभी नहीं कहा गया है। उसके बाद में जहाँ बहुत सी भाषाओं का अध्यापन किया जाता है, बहुत सी भाषा क्या होता है, बहुत सी भाषा का मतलब कितना, हजारों लाखों भाषा का मतलब नहीं, दो बहुभाषी का मतलब दो या दो से अधिक भाषा हो गया। और चार नंबर ऑप्शंस क्या कहता है, जिस कक्षा में शिक्षिका या शिक्षक या शिक्षिका दो या दो से अधिक भाषा, देखिए बिल्कुल परिभाषा से यह सेट हो गया कि नहीं बताइए। बहुभाषी जो है बिल्कुल यह परिभाषा से चार नंबर ऑप्शन हमारा सेट हो जा रहा है। बस हम आपको यही चीज़ आप में विकसित करने की हम कोशिश करना चाहते हैं। Ctet में जब भी हम आपको ऑफलाइन भी क्लास लेते हैं तो क्वेश्चन को नेचर को समझने का कोशिश कीजिए, उसके अर्थ को समझिए। अभी हमने बताया कि बहुभाषी का मतलब दो या दो से अधिक भाषा बोलने वाला, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक देखिए, कम से कम दो भाषा को पाठ्यपुस्तक में उपलब्ध कराएँ। उसके बाद जिसमें प्रत्येक बच्चे घर में बोली जाने में सम्मान दिया जाता है, ये बहुभाषी से कोई मतलब नहीं है। जहाँ बहुत भाषा, बहुत भाषा का मतलब ये नहीं है कि बहुत हजारों करोड़ों भाषा नहीं, जिस कक्षा में शिक्षक या शिक्षिका दो या दो से अधिक भाषाएँ पढ़ लिख सकते हैं। वेरी गुड, ये ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट होगा, क्योंकि बहुभाषी का मुख्य परिभाषा ही वही होता है। तो ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं, संज्ञान के स्तर पर विकसित, संज्ञान को इंग्लिश में बोलते हैं कॉग्निशन, ठीक है, याद रखिएगा, संज्ञान को कॉग्निशन कहते हैं। तो संज्ञान के स्तर पर विकसित डैश अन्य भाषाओं में आसानी से अनुदित होती रहती है। तो कौन सा ज्ञान की क्षमता, की व्याकरण क्षमता, की भाषा क्षमता, की तर्क क्षमता, ठीक है। तो इसमें आपको संज्ञान के स्तर से विकसित अन्य भाषाओं में, तो अन्य भाषा में तो इसमें भाषा क्षमता ही, लैंग्वेज कैपेसिटी ही इसका डेवलप होगा, क्योंकि अभी हम लोग भाषा शिक्षण से संबंधित यह प्रश्न भी है, तो अब इसलिए आप अपने दिमाग से भी ये चीज़ें क्वेश्चंस को टिक कर सकते थे, क्योंकि हम लोग भाषा शिक्षण का प्रश्न कर रहे हैं और कॉग्निशन का जो लेवल है उसको डेवलप करने के लिए जो भाषा क्षमता भाषाओं के विकास आसानी से अनुमोदित की जाती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार कितना हो गया, राइट हो गया। नेक्स्ट पॉइंट, भाषा शिक्षक को डैश के संदर्भ में रखकर देखने की आवश्यकता होती है। तो भाषा शिक्षक को डैश के संदर्भ में, किसके संदर्भ में रखकर देखने की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर देखिएगा, भाषा शिक्षण को, भाषा शिक्षण को डैश के संदर्भ में, किसके संदर्भ में रखकर देखने की आवश्यकता होती है? आर्थिक, इकोनॉमिक्स इसका क्या रिलेशन है? भाषा का कोई रिलेशन नहीं। सांस्कृतिक मतलब कल्चर और नैतिक मतलब मोरल, मोरल से और इकोनॉमी से इसका कोई मतलब नहीं है। बच गया सांस्कृतिक और एक हो गया बहुभाषी। अब ये सांस्कृतिक मतलब हो गया कल्चर और बहुभाषी मतलब दो या दो से अधिक भाषा बोलने वाला। तो भाषा शिक्षण में तो ज़्यादा जुड़ा हुआ ऑप्शन आपका कौन सा है बताइएगा, तो वो है बहुभाषी। इसीलिए इस इक्कीस का कितना नंबर ऑप्शन हो जाएगा, इक्कीस का चार नंबर ऑप्शन आपको हो जाएगा। ठीक है, देखिए हम आपको सबसे पहली बात है कि हम आपको सरल भाषा में आपको समझाने की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, अगर आपको हमारा भाषा पसंद आता है तो आप प्लीज़ कमेंट में ये ज़रूर बताइए कि सर हाँ ऐसे ही आप समझाइए, और नहीं तो किन्हीं बहुत सारे बच्चे हैं जो हमारे ऑफलाइन क्लासेज में भी जुड़े रहते हैं, नए नए जब रहते हैं तो वो कभी-कभी कहते हैं कि सर आप बहुत ज़्यादा सरल भाषा का यूज कर रहे हैं, थोड़ा सा मनोवैज्ञानिक तर्क के अनुसार बताइए। तो आप जिसमें प्रीफर करेंगे हम उसमें बताने लगेंगे, क्योंकि देखिए हम जो है आपको ये चीज़ें एक्चुअल में जानकर ऐसा करते हैं ताकि आप हमारे लैंग्वेज को समझ पाएँ। और Ctet में कभी जब भी आप एन सी एफ 2005 में यह कहा गया है कि जब तक व्यवहार के द्वारा बच्चों को नहीं सिखाएंगे तब तक बच्चे नहीं समझ पाएंगे, सरल भाषा में जब तक नहीं सिखाएंगे तब तक आपको नहीं समझ। तो सिंपली हम आपको सरल भाषा में क्वेश्चंस छांटने का, क्वेश्चंस के ऑप्शंस जो होते हैं, विकल्प जो होते हैं, विकल्प को छांटने का तरीका सिखाते हैं। ठीक है, तो उसको समझने का कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन को कभी भी रटिए मत, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। पाँच दस पंद्रह क्वेश्चन ही बचाइए, क्वेश्चन के अंडरस्टैंडिंग को समझने का प्रयास करें। निरंतर आपके साथ हम लगे हुए हैं, आप भी हमारे साथ जुड़े रहिए। और क्लास अगर अच्छा लगा हो, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ये बात ज़रूर बताइए कि सर अच्छा लगा, समझ में आया, आप इस तरह से और वीडियो बनाएं ताकि हमारा जो है, आपका जो है फीडबैक हमको पता चलता रहेगा। धन्यवाद, मिलते हैं आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।